और यूक्रेनी राष्ट्रपति जेलेंस्की की NATO से नाराजगी बढ़ती जा रही और एक तरह से जेलेंस्की ने NATO पर अब आरोप लगाने शुरू कर दिए। एक इंटरव्यू में जेलेंस्की ने कहा है कि वो समझ गए हैं कि NATO हमें स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है, NATO रूस से टकराव से डरता है। NATO की ही वजह से एक तरह से रूस की नाराजगी झेलनी पड़ी यूक्रेन को। व्लादिमीर putin लगातार ये कहते रहे कि NATO की मेंबरशिप के लिए यूक्रेन कोशिश ना करे, NATO का मेंबर ना बने, लेकिन उस वक्त जेलेंस्की नहीं माने। दो खास मेहमान इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सुरेश गोयल साहब, एसपी सिन्हा साहब। सुरेश गोयल साहब, ब्रेक से पहले आप कह रहे थे कि इस पर आप कहना चाहते हैं प्रतिबंधों का असर क्या होगा, लेकिन उससे पहले एक बार फिर से इस बड़ी खबर को जरा समझाइए कि इसके मायने क्या है। NATO ही वो बड़ी वजह है जिसकी वजह से व्लादिमीर putin बार बार कहते रहे कि ये कोशिश आप मत कीजिए, बस इस कोशिश को छोड़ दीजिए, फिर कुछ नहीं होगा। लेकिन उस वक्त जेलेंस्की नहीं माने। आज जेलेंस्की NATO पर यह आरोप लगा रहे हैं कि NATO तो रूस से डरता है, टकराव से डरता है, वो हमें एक्सेप्ट ही नहीं करेगा।
देखिए, ये बड़ी एक्सट्रीम लैंग्वेज काम में ले रहे हैं जेलेंस्की इस टाइम पर कि NATO रूस से डरता है, रूस से टकराव में डरता है। आ, NATO को भी अच्छी तरह मालूम है कि अगर किसी वजह से NATO और रूस में टकराव हुआ तो इसका मतलब है कि थर्ड वर्ल्ड वॉर होनी है, तीसरा विश्व युद्ध होना है और उसके उसके लिए कोई भी तैयार नहीं है, क्योंकि तीसरे विश्व युद्ध में परमाणु युद्ध होने की पूरी पूरी संभावनाएं हो जाती हैं।
हम्म हम्म
तो कोई भी कंट्री नहीं चाहता, कोई भी देश नहीं चाहता कि इस टाइम पर तीसरा विश्व युद्ध।
लेकिन लेकिन पश्चिमी देश पर लगातार यूक्रेन को उकसाते क्यों रहे? जब यूक्रेन यह कोशिश कर रहा था उसी वक्त पश्चिमी देशों ने इस बात का एहसास क्यों नहीं करवाया यूक्रेन को?
आ, मेरा ख्याल है उस टाइम पर भी अगर हम सारे रिपोर्ट्स देखें तब भी पश्चिमी देशों से कोई भरोसा यूक्रेन को नहीं दिया गया था कि हम आपको NATO में शामिल कर देंगे।
तो फिर यानी कि गलती जेलेंस्की की है कि वो स्थिति का आकलन नहीं कर पाए?
लेकिन लेकिन इतना जरूर है कि उन्होंने ऐसा भी साफ साफ नहीं कहा कि हम तुमको NATO में शामिल नहीं करेंगे।
नहीं, नहीं करेंगे।
अपनी तरफ से जेलेंस्की समझते रहे कि अगर अभी तक NATO ने मना नहीं किया है इसका मतलब कि उम्मीद बाकी है, और इसी उम्मीद के भरोसे हालांकि NATO ने कुछ खास कुछ साफ नहीं कहा, वो आगे बढ़ते चले गए और रूस को टक्कर देते चले गए।
हम्म हम्म हम्म
और देखिए, अल्टीमेटली मैं आपको थोड़ा सा हिस्ट्री में लेके जाना चाहता हूँ कि 1991 में, उन्नीस सौ इक्यानवे में जब सोवियत यूनियन टुकड़े हुए और वॉर्सा पैक्ट खत्म हो गया, तब भी ये बात हुई थी, जो बेकर उस टाइम पर स्टेट सेक्रेटरी थे वो और गोर्बाचेव के बीच में बात हुई थी कि जब ये खत्म हो गया है तो अब NATO की कोई तुक बनती नहीं है, NATO का कोई औचित्य नहीं है और NATO को खत्म हो जाना चाहिए।
हम्म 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 हाँ।
और वो नहीं होता है तो NATO को आगे Russia की तरफ नहीं बढ़ना चाहिए, और ये अंडरस्टैंडिंग हो भी गई थी। अब उसके बावजूद NATO आगे बढ़ता चला जा रहा है तो रूस को भी खतरा महसूस हो रहा है NATO से, और इतना नहीं चाहेगा कोई भी, ना तो NATO ना रूस को बिल्कुल बॉर्डर पर आकर के टकराव पैदा हो जाए।
हम्म
तो ये नहीं होना था, पक्की बात थी।
नहीं तो अब स्थिति है क्या? जेलेंस्की तो साफ तौर पर कह रहे हैं कि अब उन्हें बात समझ में आ गई है कि NATO उन्हें स्वीकार करेगा नहीं। NATO देश कह चुके हैं कि हम इस जंग में सीधे तौर पर उतरेंगे नहीं। अब putin को इंतजार किस बात का है?
बिल्कुल नहीं, putin को इंतजार नहीं है। अब बात खाली ये कि जेलेंस्की अगर यही बात साफ साफ जो बातचीत हो रही है उसमें बोल दें कि हम NATO के मेंबर नहीं बनेंगे, हम आगे जो है ये युद्ध नहीं चाहते हैं, ये आगे हमको बस खाली शांति हो, सीज फायर हो और उसके बाद में सिक्योरिटी के लिए हम बातचीत करेंगे, तो युद्ध खत्म हो जाएगा।
हाँ, हाँ,
लेकिन जेलेंस्की ये कहेंगे नहीं साफ साफ।
ठीक। एसपी सिन्हा साहब, जेलेंस्की ये बात जो इंटरव्यू में कह रहे हैं वो रूस के सामने एक प्रस्ताव एक पेपर पर रखकर वो क्या ये बात कह सकते हैं, एक्सेप्ट कर सकते हैं कि हम अब NATO की मेंबरशिप के लिए कोशिश नहीं करेंगे, बिल्कुल इस पर से हम पीछे हट गए?
मुझे नहीं लगता है कि यह संभव है। देखिए, जो जिद्दी होता है, कुछ भी कहो, एक कहावत है हरियाणा में कि सोलह दूनी आठ, लेकिन वो बोलता है वो मानूं तब सच कि सोलह दूनी बत्तीस होता है, जब मानूं सच तो तब होगा जब मैं मानूं, मान, मानूंगा ही नहीं।
हम्म,
देखिए, जेलेंस्की मानने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि वो समझते हैं कि वो पॉलिटिकली इरेलीवेंट हो जाएंगे, लोग उनको का
यानी कि अगर उन्होंने ये मान लिया कि हम NATO के मेंबर नहीं बनेंगे तो उनकी सत्ता चली जाएगी।
एकदम, और पॉलिटिकली इरेलीवेंट हो जाएंगे, भविष्य में भी नहीं आ सकते, और लोग उनको कावड़ कहेंगे कि डरपोक है तो मैदान छोड़ के भाग गया।
ठीक है, हाँ,
तो अपना इमेज बचाने के लिए वो यूक्रेन को बर्बाद कर रहे हैं। जब खुद बोल रहे हो कि NATO ने अपनी जिम्मेदारी और अपना रोल नहीं अदा किया, तो इसका मतलब नाट, NATO आपका सपोर्टर नहीं है, आपका फ्रेंड नहीं है। फ्रेंड नहीं है तो जो, जो आपको जिस तरह झुक के आप देश को बचा सकते हो वो तो झुको।
यानी इस, इस बात को बड़े अच्छे तरीके से समझने की जरूरत है कि एक तरफ एक बहुत बड़ा वर्ग है जो इस समय जेलेंस्की को हीरो मान रहा है कि एक ऐसा राष्ट्रपति जो यूक्रेन छोड़कर नहीं गया, जो अपनी सेना का हौसला बढ़ा रहा है, आम नागरिकों का हौसला बढ़ा रहा है। लेकिन इसे देखने का एक दूसरा तरीका यह भी है कि अगर वक्त पर जेलेंस्की झुक जाएं तो पूरा देश बर्बाद होने से बच सकता है। आप ये कहना चाह रहे हैं?
एकदम एकदम यही कहना चाहता हूं मैं। और बुद्धिमत्ता यही में है, जब आप देखते हो कि एक बड़ा लॉस को बचाने के लिए यदि छोटा लॉस होता है तो सह लो, यदि देश को बचाने के लिए तुम्हारी गद्दी जाती है तो सह लो।
हम्म,
तुम्हारी वफादारी राष्ट्र की तरफ होनी चाहिए, तुम्हारे गद्दी की तरफ नहीं होनी चाहिए। ये सोच का फर्क है।
ठीक है। जेलेंस्की एक तो स्थिति का आकलन ठीक से नहीं कर पाए और जब कर भी लिया अब भी वो उस चीज से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। इंटरव्यू में NATO को लेकर अपनी नाराजगी जरूर जता रहे हैं, लेकिन putin के सामने कोई ठोस प्रस्ताव इस तरह का रखने के लिए वो तैयार नहीं है। युद्ध के चौदहवें दिन किस तरह की तस्वीरें आ रही हैं, जरा इन तस्वीरों पर एक बार नजर डालते हैं। किस तरह से अलग अलग इलाकों में यूक्रेन की तबाही मची हुई है, अलग अलग हिस्सों से लोग शहरों को छोड़कर बाहर निकल रहे हैं, बड़ी आबादी पलायन कर रही है, पुल टूटे हुए हैं, अस्थायी पुल बनाकर उन्हें बाहर निकाला जा रहा है। कई शहरों की स्थिति बेहद खराब है।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.